हाई गाइस आज हम बात करेंगे Redmi K40 Gaming Enhanced Edition के बारे में को नाम से इसके बारे में पता चल रहा होगा कि इसके लिए बनाए गया है और यह अभी तक सिफ चाइना में ही लॉंच हुआ है इंडिया में यह जल्द ही आएगा मैं आपको इस वीडियो में पूरा इसके बारे में ब प्रेंट्स वेलकम बैक टू माई यूटूब चनल टैक सियार मैं सनितवारी आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल पर चली शुरू करते हैं यह आपको 6.67 इंचेस के स्क्रीन साइज के साथ देखने को मिलता है जिसमें आपको OLED डिस्प्ले के उन्होंने प्रोवैट किया हुआ है इसके अलावा बात करते हैं तरस सेंपलिंग रेट की तो इसमें भी यह भी हाई में रखा हुआ है 480 Hz का इसमें दिया हुआ है उसके अलावा हम बात करें इसके रिजॉलूशन की तो इसमें एक अच्छार इंटू 2400 पिक्सल का IP53 इसमें दिया हुआ है, जो कि सिर्फ डस्ट पूफ और स्प्लेश पूफ में आता है अगर यह IP67 कुछ भी देता 60 ग्रेंट में, तो I think वो बहुत ज़दा अच्छा रहता यह MediaTek के Dimensity 1200 वाले चिपसेट के साथ आता है, जो कि 6NM टेकनलोजी पर बेस्ट है और अगर इसे हम compare करके देखें, अगर इसमें आपको MIUI 12.5 देखने को मिलता है, वह भी Android version 11 के साथ अगर बात करें इसके variants के बारे में तो यह different variants में आपको देखने को मिलता है और इसमें LPDR 4X RAM का support देखने को मिलता है और UFS 3.1 का storage देखने को आपको इसमें मिलेगा तो अब हम बात करेंगे इसके camera के बारे में, अगर आप इसके rare cameras के बारे में बात करते हैं तो triple camera setup के साथ ही आपको देखने को मिलता है जिसमें main camera 64 megapixel का, ultra wide 8 megapixel का और 2 megapixel का macro आपको देखने को मिलेगा और यह dual LED flash के साथ ही आपको देखने को मिलेगा इसके लगा हम बात करते हैं video recording की, अगर आप back से video recording करते हो तो इसमें 4K video recording 30 fps पर कर सकते हो 1080 में अगर आप कर रहे हो तो आप 30, 60, 120 fps पर कर सकते हो, 720 को आपको 60 fps पर record कर सकते हो तो हम बात करते हैं इसके selfie camera option में, तो selfie जो है इसकी 16 megapixel के साथ देखने को मिल जाता है तो selfie से आप video recording कर सकते हो, 1080 में 30 fps पर और 720 से 60 fps पर इसमें आपको 4K का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है इसमें आपको 3.5 mm jack का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, अगर बात किया है sensors के बारे में आपको face unlock, side mounted, fingerprint, astro meter इसके अलावा आपको gyro sensor, proximity sensor, compass, barometer बहुत सारे sensor भरबर के इसने दिये हुए तो यह सारी चीज़न देखने को मिल जाती है इसमें आपको dual sim का सपोर्ट देखने को मिलता है लेकिन इसमें SD card का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता आपको अलग से और अगर बात किया है इसकी sound की तो dual studio speakers के साथ यह आता है JBL के और इसके इलावा हम बात करते हैं इसके बैटरी जो इसमें काफी बड़ी दियुए है और यह आपका 100% चार्ज कर देता 42 मिनेट में तो यह भी काफी बड़ी बात है कि इतने ज्यादा फंक्शन के साथ यह प्रोवाइड करा रहा है और चार्जिंग आपका काफी अच्छा दिया हुआ है और बैटरी भी काफी बड़ी है इसमें अब बात कर लेते हैं इसके व आप करेंगे सिफ 6128 के वारे में जो कि बेस वेरेंट है वन ट्रपल नाइन युवान कोस्त तकी गई है चाइन में जो कि इंडियन करंसी के हिसाब से देखा जाए तो वो अप्रोक्स 23,000 रुपीज होते हैं और यह आपको इंडिया में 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 के एंड तक देखने को मिल स लिए जो कि आरम से गेमिंग कर सकते हैं और 30,000 वो अपना आरम से इसको देख सकते हैं लेकिन एक चीज़ और गेमिंग फोन जो जातर अपने केमरे पर ध्यान देता नहीं है इतने जाता क्योंकि उसका कोई मतलब नहीं है वो सिर्फ गेमिंग परपस से बनाया जा रहा है तो हो सकता है इसका कैमरा ज़ादा खास नहीं हो तो डोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगहर आतको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप like करें वीडियो को hack करें कमर्य करें सब्सक्राइब करें और बहंटा दवाना ना भूलें औ मुझे comment में ज़रूर बताएं कि आप नेक्स वीडियो किस्तों पर देखना चाहते हैं तो मैं पूरी कोशिश करूँगा कि उस पर मैं वीडियो बना सबूँ वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद चलिए बाई